हुँ ध्यान विशेवाद करी रहाँ छो, कोई वस्तु उपर पर नहीं, बस ध्यान आपवो, योगिक सिस्टम मा, आपने तेने दशावधानी, के शतावधानी कहिये छी, तेनों आर्थ ए छे, एक मानास एकत समय पर दस वस्तु उपर शे, हवे, तमें कई पण चुको नहीं तो बधा विचार शेके तमें कोई प्रकार ना महा मानाव छो, अमें तमने बहुं शक्ति शाली प्रक्रियाओ आपी शकिये छीए, जन्य द्वारा तमें तमारी ध्यान आपवानी क्षमताने वधारी ने वदूने वदू उच्चु स्तर पर लेजेई शको छो मारो प्रश्ण एछे के तमारा माटे फोकस एटले शूँ अन्य आपणे आपणे जीवन माँ फोकस के वी रिते आपी शकिये तो फोकस नी तमारी व्याख्या शूँ छे आज शब्दनों वरणन करवानी घणे रितो छे फोकस कहवाने बदले जो अपने ध्यान शब्दनों उप्योग करिये शूँ तम्में सम्मत थशो के फोकस ने ध्यान एकज वस्तू छे तेमा थोड़क तफावत छे तेमा बारीक फिरफारो पन छे पन जहरे तम्में फोकस कहो छो ते एवो छे के कुई पन वस्तू पर लाइट फोकस करवी फोकस हम्मेशा एकज जग्या पर होई छे ध्यान आप वो वदू व्यापक होई शके छे जो ओ अत्यारे जो तमारी पासे स्पस्ट द्रस्टी छे मने पेला युवान ने जो आमा तकलिफ थे रेचे केम के तमें तेने अंधरामा राख्या छे त्या आँ हॉल मा पण जो आ हॉल बराबर प्रकाशी थोत तो मारे मारी जातने अहीं बैठेला लोकों ने जो आमाटे फोकस न करूँ पड़ते मने बस ध्यान ने जरूर छे जो हूँ ध्यान आपू तो हूँ अहीं बैठेला बद्धा लोकों ने जोई शकिश त्यो जेम छे तेम पण हवे जो मने एक यू अनमा रस पड़े तो पछी मारे फोकस करूँ पड़ छे जो मारी पासे मारी आसपास नी दरिक वस्तुवों माटे सामान्य ध्यान वगर फक्त फोकस होई हुँ भेदभाव वगर ने ध्यान ना विशे बात करी रहो छो ध्यान कोई वस्तु विशेपण नहीं बस ध्यान होँ केम के गेम के तमार यंदर अमुक्ष तरनू ध्यान अने जागरूती छे, झाने ветलेश नमे जाना छो कि तमें अस्तित्व मा छो नहीं तो चलो कहिए के उंगुमा तमारा अनुभव मा ना तो दुनियानु अस्तित्व छे ना तमारू पोतानु बस एटलूश थायू छे के ध्यान नती रहो केमके जारे कोई ध्यान नती होतो तेरे कोई प्रकारनी समझपन नती होती तेथी प्रथम वस्तु ध्यान छे, एटले के दरेक वस्तुनी सामन्य समझ होवे, पछी कोई चोकस वस्तुनी रुची छे, पछी आपने तेने ते चोकस रुची पर फोकस करिये छी तो फोकस नो हितु कि तेनी व्याख्या शूँचे फोकस नो उप्योग शूँचे फोकस आपने क्या लईजी शके आपने कोई वस्तु पर फोकस करिये छी या फक्तर एकलाम माटे केम के आपनो ध्यान पूर्तु तेज न थी जो आपनों ध्यान पूर्तु तेज होए तो तमने कोई वस्तु पर फोकस करवानी जरूर ना पड़े योगिक सिस्टम माँ अमें तेने दशावधानी के शतावधानी कहिये छी तेनों अर्थ छे कि एक मानस एक समय पर दस वस्तु ओ करशे अनि बीजो मानस एक समय पर सो वस्तु ओ करशे एक समय ते चोकस संगेतना रागनू उच्चारण करशे तेज समय ते खुबज जटील अंक गणतनी समस्यानी गणतरियो पन करशे तेज समय ते कविता पन लगशे आर इते ते दस वस्तु ओ अथवा सो वस्तु एक साथे करशे अवालोको होई छे तमें तेनों उप्योग आमतो एक स्टेज परफोर्मर बनवा माटे करी शको छो अथवा तमें तेनों उप्योग तमारा जीवन मा करी शको छो तमें एक उद्योग साथ सिक छो ते बोव महत्वनों छे जो तम्हें रस्तामा चाली रहा हो तो तम्हें कोई एवी वस्तु जोशो जे बीजा घाणा लोको न जोईशकता होए त्यारे तम्हें एक लेडर वनो छो किमके तम्हें ते वस्तु वो जोईशको छो जे बीजा हजी जोईशक्या न थी त्यारे तमें नेत्रुत्वनों स्थान लो छो क्यमके मुलभूत रिते नेत्रुत्वनों अर्थ छे तमें उचाई पर छो तमारा उचाई पर होवा थी तमें अन्या करता वदू सारी रिते जोई शकवा जोई है तो ध्यान ते परिमान छे जे तमने ते उचाई पर लई जशे जो तमारू ध्यान दरेक बाबत मां प्रबढ होवू हशे तो तमारे आ विशेव मां भिदभाव करवानों बन करूँ जी ये कई बाबत मां? मने आ व्यक्ति गमे छे, मने आ व्यक्ति गमती नथी आ सारू छे, आ खराब छे, आ सरस छे, आ सरस नती, आ उप्योगी छे, आ उप्योगी नती जो तमें कोईपन प्रकार्नों भेदभाव ना करो तो तमें फक्त तमारा ध्यान पर काम करो छो कोई वस्तु विशे सचेत रहवा विशे नहीं बस अत्यन तो सचेत रहवा विशे, बिजी कोई पन बाबत विशे नहीं, जुओ, अत्यारे, जो तमे आ हॉल मा ज्यां तमे बैठा चो, त्यां वोल्टेज वधार शो, तो ज्यारे प्रकाश आवे छे, त्यारे प्रकाश एम नथी विचारतो, के मारे कोना पर फोकस करवो ज ज्यारे प्रकाश आवे छे, त्यारे ते रुम्मा जे छे ते बधुश दिखा शे, आज महतवनू छे, आ खुबज अगत्यनू योगीक प्रक्रियानू एक पासू छे, ते ए छे के आपने आपना द्यान पर सतत काम करता रहिए, आपने आपनो द्यान वधू अने वधू वोल्टेज आने तेरोता तरफ खेंशता रहिए, हवे अमें फोकस करवा माटे प्रोच सहित नथी करता, करण के फोकस एटले के ते बधा ध्यान ने एक अत्र करीने एक विक्ती पर भुखवो, धारो के तमें तमारू बदू फोकस एक जग्या पर लगावी आने, त्यां तमने कई पन योग्य मलिव नहीं, तो तमें तमारा जीवन नांते शू करशो, मुटा भगना जीवन मा आज थतु ओई छे, हवे तमें फक्त तमारा ध्यानने जी एक प्रबळ बनावा पर काम करो छो, कि जो कोई विक्ती कोई वस्तु पर पन फोकस करे तो पन ते एकलु तिवर नहीं होए, जो तमारू ध्यान इटलू तिवर हशे तो तमें आज ब्रह्मान में एक पन वस्तु नहीं चुको। तम्हें तम्हारी ध्यान आपवानीक शम्ताने वधारीने वद्धुवने वदू उच्च स्तर पर लिजए शको। तम्हें केटली स्पस्टरी ते जुओ छो। ते लक्यी करेश कि तमtones आज जीवन में केटली सफ़़ता पुर्वकर हो छो। तेना विशे कोई प्रश्चन नहती। तमारामा स्पस्टतानों केटलों अभाव छे तेटला प्रमाणमा तमें तमारा जीवन मां भुलो करशो। खरेकर आविशे कोई प्रश्णज न थी। तो जो व्यक्ति ये कहींक मिलववू होए। सव प्रथम तो आध्यान केडववा तरफ काम करो। प्रथम वस्तु ए छे के तमें तमारी बेदभाव साथे जोवानी भावना ने छोड़ी दो। तमें आ व्यक्ति तरफ तेरी ते न जुओ के ओ आ एक पुरुष छे आ एक स्त्री छे आ एक कुत्रो छे आ आ चे आ प्यलू छे कोई पन चुकादावी ना बस ध्यान आपो। जो तमें कोईपण चुकादावी ना कोईपण वस्तु ओने दरेक वस्तु पर ध्यान आपो छो तो तमें जो शो के जो तमें बस कीड़ी पर ध्यान आपो छो तो त्यां असाधरन वस्तु ओ छे तमें जर्मनी में आचो, कौन जाने छे के जो तमें एक किडी पर पुर्तु ध्यान आपशो, तो कदाज तमें ग्रह पर नी स्ट्रेस्ट ओटो मोबाईल विक्सावी शको छो, कराण के मैं कोई मशीन ने किडी जेटी चपड़ता रती फर्ता जोयू नथी, पड़ मनें त्यारे तमें एक सरल प्रयोग करी शको छो, जो तमें आरी ते तमारों चेहरों सहज उचो करीने बैसो आने तमारी आखों बन करो तो, तमें जोशो के सवभावी करी ते तमारी ब्रहमर वच्चे फोकस रहे शे, परन्तु तमें घणे बदी बाबतों प्रत्य वाक्य फ्र परन्तु ध्यान, ध्यानने वृद्धी जे आखरे तमने एवी जग्या पर पहुंचाड़े छे, जियां तमें जागरुक बनो छो, अथवा बीजा लोकों ना शब्दों मा कहिए तो सुपर जागरुक, ते मातरा जागरुक ताचे परन्तु लोकों माने छे के तमें जो छो, आना माटे सहुती महत्वनी बाबत एचे के तमारु मन प्रिजमनी जेम काम नथी करतू, जे वस्तु अने विक्रूत करी ने अने जेनू अस्तित्व नथी ते डिजाइन देखारतू नथी, तमारु मन एक सपाट अरीसा जेवू बनी जाए चे, ते बधुझ जारे तमे दरेक वस्तु ने ते जेवी छे ते विरी ते जोशो, त्यारे जी तमारी पासे दरेक वस्तु ने समझदारी पुरोग हेंडल करवानिक शमता हाशे, नहीतर तमे बधे गडबडु भी करशो, अने आयेक उद्योग सासिक माटे खुबच महत्व प्रूना छे, क अने आयेक वस्तु ने तो